हेलो एवरीवन गुड मॉर्निंग टो लॉजिक पार्ट शला आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे वीकली करेंट अफियस तो फ्रेंड्स आज हम इस वीडियो में 6-12 नेवेंबर के हमने लास्ट वीक में जो भी करेंट अफियस को कवर किया है उन सभी को हम लोग अक्टोबर के वो कंप्लीट हो गए है तो आप लोग ज़रू चेकाउट करें उन सभी वीडियो को मंतली कर अंटरफेस की प्लेलिस्ट है जहां पर आपको सभी वीडियो मिल जाएंगी तो चलिए फ्रेंड्स अब इस इंपॉर्टन सेशन को शुरू करते हैं क्वेशन फर सुरिस्म के द्वारा मैतरी राजदोत के रूप में किसे न्युक्त किया गया है करेक्ट आंसर है नीरत चोपड़ा नीरत चोपड़ा जिनका समद्ध जावलिन त्रो से है आपको याद होगा कि उलम्पिक में इन्होंने कौन सा मेडल जीता था गोल्ड मेडल जीता था और इसका में उद्देश यही है कि जितने भी इंडिन ट्रेबलर्स होते हैं वो उनको प्रमोट किया जा सके जो भी सुजल लैन में देखे जो भी लोकेशन होंगी उनको शोकेस करना उनको प्रमोट करना ये इसका में उद्देश रहेगा और इसी के लिए फ्रेंड्शिप अ पारी को मनाया जाता है तो फ्रेंक्स ये सेलिब्रेट होता है आपका 7th of November को और कैंसर की बारे में कि कैसे हम इसे डाइगनॉस कर सकते हैं क्या इसका ट्रीटमेंट ले सकते हैं अरली हम इसे कैसे पहचान सकते हैं इसी के बारे में अवेर्नेस यहां पर पढ़ाई जाती है 2014 स से National Cancer Awareness Day इसको स्टिब्लाइश किया गया और इसको स्टिब्लाइश किया किसके द्वारा किया फॉर्मर यूनियन हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्ष वर्धन जी ने जो है इसको इसकी स्थापना की थी तो 2014 से यह जो दिवर से यह हर साल आपका सेलिब्रेट किया जा रहा ह अगला कोशन है who has unveiled the booklet agenda for members of पंचायती राज institutions for rural development तो ग्रामिर विकास के लिए पंचायती राज संस्थाओं के सदस्यों के लिए जो agenda पुस्तिका है जो agenda for members जो booklet है इसको unveil किस ने किया है right answer is गिरिराज सिंग जी के द्वारा जो है इस booklet को unveil किया गया है इस booklet में देखे काफे सरी schemes के बारे में information है जैसे मन्रे का दीन दयाल अन्तुद्य योशना तो ये सारी जो जितनी भी schemes है गौर्मेंट की ये सारी schemes जनरल जो पबली के आम जनता है उसको उपलब्द होगी व on which date infant protection day is being observed situation दिवस किस तारी को मनाया जा रहा है यानि किस तारी को ये मनाया गया तो ये मनाया गया है आपका 7th of November को और friends इसका में उदेश्य ये होता है कि लोगों को जो new babies होते हैं कैसे उसकी care करनी चाहिए क्या हमें need है इसके बारे में जागरू करना इसका में उदेश ये है which ministry has released the performance grading index for states and UT for 2020-21 तो performance grading index को जारी किस ने किया है राइट आंसर इस सिक्षा मंत्राले ministry of education और ministry of education है किस के पास में धर्मेंद प्रधान जी के पास है इनके द्वारा performance grading index को इन्होंने जारी किया है में इसका उदेश ये है promote करना evidence based policy making और highlight करना course correction ताकि हम education में quality लेके आ सके उसी के लिए performance grading index को release किया गया है who among the following union ministers has inaugurated the shilp samagam 2022 in new Delhi मैं थोड़ा सा फास चल रही हूं guys क्योंकि ये सब questions देके हमने पढ़ दिये हैं हमें revise करना है और जो important points है वो मैं बताती चलूंगी तो इससे questions से little information भी हम लोग जानते रहेंगे तो फटा फट से इसलिए हम इससे cover करेंगे तो शilp samagam है इससे inaugurate किया है किसने डॉक्टर विरेंदर कुमार ने इससे inaugurate किया है उदेशे इसका ये है कि जो भी हेंडिग्राफ प्रोडक्ट होते हैं उनको showcase करना और उनकी बिकरी करना उनको बेचना इसी उदेशे से इसको inaugurate किया गया what is the name of the chatbot जो कि launch किया गया है unique identification authority of India के द्वारा और किसलिए ताकि जो resident experience है जानी जो निवासी अनुबवे वो और भी बहतर हो सके तो उसके लिए chatbot launch किया और इस chatbot का नाम रखा है आधार मित्र तो इसमें देखी क्या होगा आपकी जो enrollment हो गया या आपकी जो location है नामांकन केंज इस्तान है वो सारी सुविदाएं जो है आपको यहां से मिल जाएंगी who has inaugurated the 6th edition of Ganga Utsav 2022 in New Delhi right answer is जी किशन रेड़ी जी ने गंगा उससव के जो चटा संस्क्रण है इसका उद्गाटन किया है और इसका उद्देश यह है कि इंडिया में जो नदी घाटियों में जो भी rejuvenation होता है उसकी importance के significance के बारे में awareness create करना उसको celebrate करना यह इसका main उद्देश यह है ताकि लोग भी एक तरीके से rivers के साथ में connect हो सके हैं in which state the 11th edition of annual joint military training जो कि किस-किस के बीच में हुई है Indian Air Force और Royal Singapore Air Force तो joint military training हुई है इसका हुआ है 11th edition और यह कौन से राज्य में शुरू हुआ तो यह शुरू हुआ friends West Bengal में दोनों जो Air Force है उन्होंने दो साल के बाद इस training को फिर से शुरू किया है और यह जो training है जो addition रहेगा joint military training exercise का यह 6 हफते तक चलेगा और अगर हम air staff की chief की बात करें तो present time में कौन है विवेक राम चौधरी अगला question है which platform has launched a platform एक platform को उन्होंने launch किया है जो कि flood forecast को display किये करेगा यानि बाड़ के पूर्मानमान को प्रदशित करेगा और इसको नाम भी दिया है flood hub यह किस ने launch किया है तो इसे launch किया है Google ने देखे जो पहले से information पता चल जाएगी कि flood कहा आ रहे किस time पे आ रहा है तो हम उसकी बारे में पहले से ही prepare हो पाएंगे थाकि हम जो public है उसकी मदद कर सके तो इसी उदेश्य के साथ में इस platform को launch किया है Google ने अगला question है the union cabinet committee chaired by Prime Minister नरेंद मोदी जी has approved the naming of Greenfield airport at Holong airport जो Holong airport है उसको दोनी पोलो airport के रूप में इसका जो नया नाम यह रखा गया है दोनी पोलो airport यहां बताना है कि जो होलोंगी airport यह कहां पर है तो right answer हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश में है यह और इसका जो है भी नाम चेंज किया गया है अरुणाचर प्रदेश की capital ही इटा नकर चीफ मिनिस्टर है पीमा खांडू और गवर्नर है बीडी बीडी मिश्राम अगर हम कुछ और airports की बात करें तो दिखें जैस चंडीगर एरपोर्ट है इसका नाम श रखा गया है महरासा बीर बिकरम एरपोर्ट आयोध्या में जो एरपोर्ट है उसका नाम रखा गया है मर्यादा पुरुशोत्तम श्रीराम एरपोर्ट तो यह friends important रहेंगे यह सारे ही अभी हाली में नाम इनके change हुए है which state government inaugurated the लगपती दीदी योशना तो किस राजे सरकार ने लगपती दीदी योशना का उधगाटन किया है सही answer है उत्राखन की government ने इसे शुरू किया है और इस लगपती दीदी स्कीम के तहरे जो भी women's है जो self help group से belong करती है वो encourage करेंगी जितने भी micro enterprises या जितने भी इतरी के से महिलाओं को कोशल विकास के साथ सूख्ष मुद्यम करने के लिए प्रत्साहित किया जाएगा which of the following payment bank has conducted the first floating financial literacy camp of India और इसे नाम दिया है निवेशक दीदी तो जमू कश्मीर के श्री नगर में इस वित्तिय साक्षरता शिवर को आयजिक किस bank ने किया है तो इसे किया है इंडिया post payment bank ने इसका उद्धेश है वित्तिय साक्षरता को बढ़ाना और ये महिलाओं के द्वारा ही बढ़ाये जाएगी महिलाओं के लिए ही ठीक है वो अपनी queries को share कर बाती है अपनी problem share कर बाती है इसलिए महिलाओं के द्वारा ही महिलाओं के लिए यहाँ पे financial literacy को promote करने के लिए इंडिया post payment bank ने जो है निवेशक दीदी को शुरू किया है इंडिया post payment bank के सापना 1st September 2018 2018 को हुई headquarter है इसका न्यू डेली में MDC हो है J. Venkatramo और इसकी tagline है आपका bank आपके द्वार Who has been appointed as an independent director of Reliance Industry Limited सही answer है के वी कामत Next one is Who became the first player to take a head trick in ICC T20 World Cup तो ICC T20 Wish Cup में head trick लेने वाले पहले खिलाडी कौन बने सही answer है हमारा यहाँ पे विराट कोली अगला question है The Indian men's team has won its first gold medal by defeating which country in the Asian squash team championship तो इन्होंने किस team को हरा कर gold medal जीता तो इन्होंने किसे defeat किया है इन्होंने कुवेट की team को defeat किया है final match की बात करें तो यह हुआ कहां पे था South Korea में और इंडिया के team ने कुवेट को defeat करके gold medal अपना जीता On which date International Day of Radiology is observed Right answer है 8th of November को अंतराश्टिये radiology दिवस चोहे मनाया जाता है और इसकी theme रखी है इस बार Radiographers at the forefront of patient safety Education Ministry will celebrate जन जातिये गौरव दिवस on which day in school and higher educational institutions across the country तो जन जातिये गौरव दिवस यह मनाया कब जाएगा तो यह 15 November को जो है celebrate किया जाएगा और किसके द्वारा यह announcement की गई है Education Ministry के द्वारा 15 November also birth anniversary होती है बिरिसा मुंडा जी की जो की freedom fighter, social reformer और tribal leader रहे थे हमारे देश की Which country has become India's top oil supplier in October 2022? Right answer is Russia is the correct answer Russia की capital है Moscow currency है Russian ruble, President व्लादिमार पुतीन Prime Minister है, Mikhail, Mishyutin और Russia जो है area wise बात करती है तो सबसे largest country है world में The first Vedic clock, world first Vedic clock will be installed in which of the following city? तो right answer है friends Ujjain is the right answer तो wish हो की, पहली जो Vedic गड़ी है वो इस शहर में स्थापित की जाएगी Vedic clock को, जो sun की position के साथ साथ दुनिया भर में, अलग-अलग स्थानों पर कहां पर sunrise हो रहा है जहां पर भी sunset होता है मतलब sunset sunrise hazard होता है means कि उसके समय के साथ में इसको सिंग किया जाएगा और पहला प्रवासी भारते दिवस organized किया गया था 2003 में Union Ministry of Tourism will participate in the world travel market which is being held in Daesh तो ये जो कहां पर आयचित किया गया इसका आयचन किया गया फ्रेंड्स लंडन में इसका आयचन किया गया ये one of the largest international travel exhibition है और इस साल जो इसकी theme रखी गई वो है the future of travel starts now the first voter of independent India Shyam Saranegi इनका भी हाली में ने धन हुआ 106 वर्ष की आयू में he was from which state ये किस state से थे ये बताना है तो answer है Himachal Pradesh से ये mark करेगा ये important question रहेगा आपके exam के लिए अगला है UP government aims to make one of the India's largest pilgrimage center Mathura Vrindavan and net zero carbon emission tourist destination by which year तो इसे जो है ये net zero carbon emission destination भनाना चाहती है और कौन सी ये तक के लिए target रखा हुआ है तो 2041 तक के लिए जो target है वो UP government ने रखा है अब यहाँ पे जितने भी electric vehicles होंगे सिफ उनी को ही इस area में allow किया जाएगा तो किस state के दोरा इसे organized किया गया राइट आंसर इस नागलेंड के दोरा इसे organized किया गया और नागलेंड में जो bird diversity है उसके बारे में जागरुकता फैलाना ही इसका उदेश्य है नागलेंड की capital है कोहिमा चीफ मिनिस्टर है नेफियूरियो governor है जगदीश मुखी researchers from which state जिनों discover की एक नई species honey bee की यानि मदुमक्की की एक नई species discover की गई है 200 साल बाद और इसे नाम क्या दिया है Apis carinjondium तो किस राज्यों के researchers नीने खोजा है right answer is Kerala very important question क्योंकि 200 साल बाद एक नई species कोजी गई है और इसको जो common नाम दिया है वो है Indian Black Honey Bee honey bee की जो last discover हुई थी यानि मदुमक्की की जो last species discover की गई थी वो 1798 में की गई थी और इसको नाम दिया था Apis Indica who released two books जिसका title है Moody at the Ray 20 Dreams Mead Delivery और second book का नाम है Heartfelt The Legacy of Faith इन दोनों book को किसने release किया है आंसर हो जाएगा friends Rajiv चंदर शेकर next question is who has been elected as a new president of International Hockey Federation for two years दो सालों के लिए ने चुना गया है तो इनका नाम है friends Tayyab Ikram is the right answer FIH के सापना 7th of January 1924 को हुई इसका headquarter है Switzerland में CEO है Theoryville President कौन बने है Tayyab Ikram और इसका motto है Fair Play Friendship Forever Who has been appointed as an honorary member in the General Division of the Order of Australia for his contribution to the Australia-India by-written relationship तो friends किसे निक्त किया गया है हमारा correct answer हो जाएगा Amit Dasgupta जी को जो है इसके लिए अपोइंट किया गया है Who has been appointed as a brand a master of edtech platform by Jew to promote education for all सभी के लिए सिक्षा को बढ़ावा देने के लिए by Jew के brand master के रूप में किसे अपोइंट किया है तो आपका right answer है Lionel Mesty Next question पे बाढ़ते हैं Who has become the first Indian and second player to score 1000 T20 international runs in a calendar year देखे पहले तो ये इंडियन है और लेकिन अगर बोरे वर्ड की बात करें तो second player है जिरोंने एक ही calendar year यानि एक वर्ष में 1000 T20 international runs बनाई हैं तो इनका नाम है सूर्य कुमार देव और अगर हम वर्ड में पहली की बात करते हैं तो वो कौन रहे 2021 में पाकिस्तान की जो विकेट की पर बैटर है मुहम्मद रिजवान इन्होंने 1,3,2,6 runs बनाई दे और second अब कौन बनी है सूर्य कुमार यादव On which date उत्राखन Foundation Day Observed उत्राखन का जो Foundation Day या स्थापना दिवसे ये मनाया गया है आपका 9th of November को तो उत्राखन की जो स्थापना हुई थी वो 9th of November 2000 को हुई थी और उत्राखन मना था हमारी इंडिया का 27th state ये UP से अलग हुआ था इसके बाद ध्यार लखेंगे 2007 में क्योंकि जब ये बना था तब इसका नाम उत्राणचल था 2007 में उत्राणचल से नाम चेंज करके किया गया है उत्राखन उत्राखन की कापिटल में है देरादून गैरसेड यहां के चीफ मिनिस्टर है पुशकर सिंग धामी गवर्नर है गुर्मी सिंग, कौरविट नेशनल पार, गंगोतरी, गोविंद, डंदा देवी, राजाजी, वेली ओफ लार, नेशनल पार्क यहां के ट्राइप्स में है भोटियाज, बकसा, जौनसारी, खास, राजी और थारू जो हाइस्ट डैम है इंडिया का टीरिय डैम वो उत्राकर्ण स्टेट में है, भागरती रिवर पे इंपोर्टन टैम्पल्स में है, बद्रिनाथ, यमनोतरी, गंगोतरी टैम्पल और केदानाथ टैम्पल ओ यहां पर तो आपको अंसर टीक मिल गया है विच मेट्रो रेल कॉर्परेशन जिन्होंने अम्यू साइन किया है भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेट के साथ तो वो है डेली मेट्रो रेल कॉर्परेशन अगला कोशन है अकॉर्डिंग टो फोर्प स वर्ड बेस्ट एम्पलॉयर्स रैंकिंग्स तो सबसे उपर इस रैंकिंग में जो रहा है वो है सामसंग सामसंग आप देख सकते हैं फोर्स नंबर पर जो कि साउथ गोरिया की कंपनी है उसके बाद हैं माइक्रोसर्प और आईबिम अलफबेट अपल अगर इंडिया की कंपनी के बाद करें तो टॉप 20 में इंडिया की एक ही कंपनी है यह तॉप 100 में भी बोल सकते हैं रिलाइंस जिसकी रैंक है 20 उसके बाद देखें STFC लिमिटेट के रैंक 137 है बजाच की है 173 तो रिलाइंस इंडिस्ट्री के रैंकिंग भी साती में ध्यान रखें विश सिटी हैस विकम दा सेकेंड इंडियन सिटी जिसने इशू किया है मुनिसिपल बॉन्ड तो राइट आंसर हो जाएका वदोद्रा वदोद्रा जो है वो पहला दूसरा भारते शहर है जिसने नगर निगम बॉन्ड को जारी किया है अगर बात करें पहले शहर की तो वो कौन सा रहाता पुने जिसने इशू किया था मुनिसिपल बॉन्ड टुटावसें सेवन्टीन में एशिया डेवलप्मेंट बैंक हैस अप्रूवड आ युएस्टी त्री फिफिटी मिलियन लोन तो विचर दे फॉलइंग स्टेट तो इंप्रूव दा रोट कनेक्टिविटी ऑफ की एकोनोमिक एरियास इंदी स्टेट तो सड़कों की जो सड़कों की रोट कनेक्टिविटी उसको इंप्रूव करने के लिए एडीबी ने 350 मिलियन डॉलर का जो लोन है ये किसी स्टेट को दिया है तो ये दिया है उन्होंने महराश्ट स्टेट को अब उससे क्या होगा ये जितनी भी road connectivity हो उसको improve कर पाएंगे road network को improve कर पाएंगे तो ये तो पता चलगा कि ये जो festival है ये मेगाले में संपन हुआ लेकिन मेगाले में कौन सी लेक पर हुआ तो लेक का नाम क्या है उमियम लेक मेगाले की capitalist शिलॉंग और chief minister है कौनराड संग्मा who among the following will be felicitated by the उत्राखन government with उत्राखन गौरव सम्मान उत्राखन गौरव सम्मान से किसे सम्मानित किया जाएगा answer है अजीर दोवाल, प्रसून जोशी और गिरीश चंदतिवारी इसलिए answer होगा आपका all of the above और इनके लावा जो हमारे former सेडियस थे विपिन रावच्ची इनको भी सम्मानित किया जाएगा late poet and author गिरीश चंदतिवारी and विरेन डांगवाल तो इन्हें मर्नो परान जो है वो दिया जाएगा who has been appointed as a chairperson of 22nd law commission of India right answer है रितुराज अवस्ती ये 22 विद्धी आयोग के जो है अध्यक्षपत पे appoint होए है अगला है who has been named women's player of the month for October 2022 by ICC women's player of the month में चुना गया है निदादार को निदादार जो है कि पाकिस्तान की player है और अगर हम men's player of the month की बात करें October की तो किसे चुना गया है विराट कोली को ICC की स्टापना हुई 1909 में headquarter है ICC का UAE दुबई में chairman है Greg Barclay, CEO है Geoff Elardis और members है इसके 108 यह आप देख सकते हैं मैंने हर एक मन्त के लिखे हुए हैं आप इनको easily अच्छे से यहां से revise कर सकते हैं प्रमोद भगत एन मनिशा रामदास won which medals in singles at BWF पैरा बेडमिंटन वर्ट चैंपेंशिप 2022 तो दोनों नाम ध्यान रखे प्रमोद भगत एन मनिशा रामदास इन्होंने कौन सा medal चीता है गोल्ड मेडल चीता है और यह चैंपेंशिप कहां पे हुए टोक्यो में हूँ है जो कि हुआ मनोहर बारिकर मेमोरियल हॉल और संचे सेंटर फॉर एजूकेशन पोर वोरियम तो पोर वोरियम तो फ्रेंट्स परपल फेस्ट का जो लोगो है यह किसने लौंच किया है गोवा के चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत जी ने इसे लौंच किया है अगला कोशन है विच आव दी फॉलोइंग आयटी है साइन एग्रिमेंट विद कोचिन शिप्यार लिमिटेड टो सपोर स्टार्टप इन दी मेरिटाइम सेक्टर तो इसके लिए जो एग्रिमेंट साइन किया गया है वो आयटी मदरास क साथ किया है ताकि जो भी मेरिटाइम सेक्टर के स्टार्टप से उनको सपोर्ट करें उनको आगे बढ़ाने में मदद किया जा सके अगला कोशन है वो हैस अन्वील्ड लोगो थीम एन वेबसाइट ऑफ इंडिया जी ट्वेंटी प्रेजिडेंसी तो इसका जो लोगो है थ साल हुआ देखे वो इंडोनेशा में हुआ 17 एडिशन अगले साल होगा इंडिया में 2024 का होगा ब्रजील में 2025 का समिट होगा साउथ एफ्रिका में और विच बैंक हैस कमिटेट तो फाइनेंस थाउसेंड एंटर्परिनोर्स इन नागलेंड थू अपार्टनर्शिप विद बिजनेस असोसियेशन राइट आंसर हो जाएगा SPI इस ती करेक्ट आंसर SPI की स्थापना हुए 1st July 1955 को चेर परसन है दिनेश कुमार कारा और हेटवार्टर है इसका मुंबई में तो ये बुक किसने लिखी है तो फ्रेंग्स इस बुक की ओथर है निर्मला जेम्स अगली बुक देखते हैं देखें इस बुक के लिखा कौन है तो शेन बॉट्सन जो है इस बुक के ओथर है नेक्स है तीन सालों के लिए ने अपॉइंट किया गया है और इनका नाम है किशोर कुमार बसा जिस्टिस धरंजय यश्वंत चंदचू टुक ओथ ऐसा डैश चीफ जिस्टिस ऑफ इंडिया तो भारत के पचासवी जो है न्याइधीश के रूप में जो है जिस्टिस यश्वंत चंदचू जी ने जो है शपत ली है और इनका जो कारेकाल है वो 2024 तक चलेगा अभी इनोंने सक्सेट किसे किया है तो उदे उमिश ललिज जी के स्थान पर ये अपॉइंट हुए है सुप्रेम कोट के जज की जो रेटायर्मेंट एज होती है वो 65 होती है आंसर इस वाई के सी वडियार्ची को अंतराश्टे कंणर रत्न पुरुषकार के लिए चुना गया है अगला है on which date world science day for peace and development observed तो friends 10 नवेंबर को ये दिन observe किया जाता है और इसकी जो theme रही वो है basic sciences for sustainable development इसके stabilisement UNESCO के द्वारा 2001 में हुई और पहली बार इससे celebrate किया गया 2002 में next important day है हमारा national education day तो national education day कब मनाया जाता है सही answer है 11th of November के दिन national education day मनाया जाता है ये दिन commemorate करता है birth anniversary of मौलाना अबुलकलाम आजाद जी की चोकी independent इंडिया के पहले education minister थे theme रही इस पार की changing course transforming education India has participated in 26th international मालाबार naval exercise जो की हुई कहाँ पे Yoko Sukov Japan में इन में से कौन सी country मालाबार exercise का part नहीं है यानि हिस्सा नहीं है सही answer है रूस और फ्रांस देखे मालाबार जो exercise है न इसमें कौन कौन सी country है Australia, Japan, US और साथी में ध्यान रखेंगे इंडिया इंडिया के शिवालिक और कमोर्तन जो नेवर्शिप है उन्होंने इस event में पार्टिसिपेट किया ये exercise अब कब तक चलेगी? 18th of December तक ये important point है देखें मालाबर exercise इंडिया और US के बीच में शुरू हुई थी 1992 में उसके बार लेटर जोइन किया जपैन ने 2015 में देन ऑस्ट्रेलिया ने जोइन किया इसको 2020 में The Bureau of Energy Efficiency has signed an MU with which of the following bank to finance green MSME? आंसर हो जाएगा हमारा Sid B is the right answer Next है according to Forbes Asia's Power Business Women 2022 List इनमें से कौन सी women उसमें include है लिस्ट में तो आंसर है गजल अलग जो है उस लिस्ट में है और इंडिया में ये पहली position पे भी है Which institute is top educational institute in South Asia as per the recently released QS Asia University Rankings 2023 South Asia में जो institute ने top किया है फो है IIT Madras overall अगर हम बात करें top 5 Asian University की तो चाइना की Peking University ने इसमें top किया है लिस्ट में अटल इनोवेशन मिशन ये कौनसी इयर में लॉंच किया गया तो अटल इनोवेशन मिशन शुरू हुआ 2016 में और अटल इनोवेशन मिशन जो नीती आयोका है इसके इसी नहीं अभी लॉंच किया है Women Centric Challenges अटल इन्डिया जैलेंज विच अव दर फोर्निक स्टेट गवर्नमेंट है नोटिफाइड दिकाविरी साउथ वाइलर सैंचुरी अशी स्टेट 17 वाइलर सैंचुरी आंसर इस तमिलाडू तो चो काविरी वन्यजीव अभ्यारण्य है अब ये तमिलाडू का बन गया है 17 वन्यजीव अभ्यारण्य है वो हैस पिकम दी फर्स इंडियन अमेरिकन तो बी इलेक्टेट अस लेटिनेट गवर्नर इन दी स्टेट ऑफ मेरिलेंड एज जॉइनिंग दा यूस कापिटल आंसर इस अरोणा मिलर नेक्स्ट इस वो हैस पीन अवार्ड़ेड बेली के एशफोर्ड मेडल 2022 तो फ्रेंड्स डॉक्टर सुभाश बाबु जी को इस अवार्ड से समानित किया गया है ये अवार्ड उन्हें मिला है जो भी उनका ट्रॉपिक मेडिसिन में कॉन्टिबूशन है जो उनका एक्जेंप्ल रिसर्च बरके उसी के लिए उनको ये अवार्ड दिया गया है इनके अलावा दिखे शिव नराइन चंदरपॉल भी इसमें शामिल हुई वेस्ट इंडीस के है एक और नाम ध्यान लगेंगे पाकिस्तान के स्पीनर जो है अब्दुल कादिर उन्हें भी ICC Hall of the Fame में इंडक्ट किया गया है तो फ्रेंट्स इसमें में सिंगल का टाइटल जीता है हॉल्गर रून ने और हॉल्गर रून ने डिफीट किया है किसे नुवाग जोकोविच को इंडिया में जो है यह कहां पर आयजित होगा नाइ दिलीस की मिजबानी करेगा और यह तीसरी बार है जब वुमें कॉंपेटिशन जो है हमारी कंट्री में हो रही है नेक्स्ट है अट विच प्लेस उडियन मिनिस्टर दॉक्टर जितेंद सिंग है इसे लॉंच किया है दॉक्टर जितेंद सिंग ने और जगा कॉंजी है फरीदाबाद तो इसकी अध्यक्षटा किस ने करी है सही आंसर है जॉक्टर जितेंद सिंग जी ने इसकी अध्यक्षटा की है आगरा कोशन है इंडियन आर्मी ने एक सिंगल विंटो फेसिलिटी लॉंच की है फॉर दी वेलफेर एंड ग्रीवेंसे ड्रेसल ओव वीर नारी रसेंटली इस विंटो फेसिलिटी का नाम किया है तो इसका नाम है देखिए अगनी सेवा इसका नाम है आपका विरांगना स दिवा केंद्र और इंडियन आर्मी ने इसको एक मोटो के साथ लॉंच किया है टेकिंग कियर अफ यॉर ओन नो मैटर वॉट तो फ्रेंड्स इसे मन्जूरी दी है फाइनस मिनिस्टर निर्मला सीथा रमणची ने अगला कोशन है उरीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पतनाईजी ने गोशना की है कि वो किस साल तक उरीसा को स्लम फ्री जो है कर देंगे यह स्लम फ्री जो है उरीसा को कर दिया जाएगा तो इसके लिए जो एर टागेट रखा है वो है 2023 का किस राचे सरकार ने 10 नवेंबर को राजय में बाजरा दिवस के रूप में मनाया है तो कौन सी स्टेट हो जाएगी उरीसा इस दी राइट आंसर आप देखे इसका उदेशे प्राइमले यही होगा कि जो प्रमोट करना मिलेट को इसको प्रमोट करने के लिए ही 10 नवेंबर को मिलेट दे मनाया गया तो किस स्टेट को रिसीव हुआ है आंसर इस हरियाना अगला कोशन है who has received कुलदीप नायर पत्रकारिता सम्मान अवर्ड 2022 तो यह अवर्ड किसे मिला है आरफा शेरवानी और आरफा शेरवानी जो है यह वायर सीनर एडिटर है सेकेंड नाम ध्यान रखेंगे अरजीत अंजुम यह इंडिपेंडन जनलिस्ट और यूट्यूबर है इन दोनों को ही इस सम्मान से सम्मानित किया गया who among the following has been appointed as a brand ambassador of navi technology सही आंसर है friends MS दोनी जी को appoint किया गया है which of the following bank has launched merchant one account for micro, small and medium enterprises तो इससे launch किया है कोटक महिंदरा बैंक ने who has become the first batter in history to reach 4000 runs in T20 internationals right answer है विराट कोली तो 4000 तक पहुंशने वाले इदियास की पहले बल्लेबास बनी है विराट कोली अगला question है which of the following state will host 2023 kilo India National University Games तो इसकी मेजबानी कौन सा राज्य करेगा answer इस उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश के चार शहरों में इसका आयजन किया जाएगा लगनव, गोरगपुर, वराणसी और नौइटा तो friends ये थे हमारे सभी important questions total हमने cover किये हैं 75 questions तो इन 75 questions में friends बताएगा कि आपका क्या score रहा है और मैं आशा करती हूँ कि इस वीडियो से आपका अच्छे से revision हुआ होगा अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज चैनल को लाइक करें शेयर करें अपने friends के साथ और चैनल पे नई हैं